So hi guys, Samsung Galaxy S23 में September का security patch update आने के बाद क्या क्या चेंजेस देखने को मिला है इस वीडियो में मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। और इसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो कि क्या ये सॉफ्टवेयर से मतलब कि security patch update करना चाहिए या नहीं। तो ये वीडियो आप पूरा देखो, देखने के बाद अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगता है तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। तो परफॉर्मेंस वाइज देखा जाए तो मैंने पहले क्या किया कि यहाँ पर अपडेट करने से पहले एक गीकबेंच स्कोर मैंने निकाल के रखा था और अपडेट करने के बाद भी एक गीकबेंच स्कोर मैंने निकाल के रखा था। तो यहाँ पर अब जैसे कि देख सकते हो, यहाँ पर अपडेट करने से पहले मुझे सिंगल कोर स्कोर 1932 आ रहा था और मल्टी कोर स्कोर 4911 आ रहा था। और अपडेट करने के बाद 1921 आ रहा है और अपडेट करने के बाद यहाँ पर 4807 आया। तो स्कोर में थोड़ा सा डिप हुआ है, लेकिन यहाँ पर परफॉर्मेंस में मुझे कोई भी कमी देखने को नहीं मिला है। तो यहाँ पर बहुत सारे जन का डाउट था September का security patch update करने के बाद यहाँ पर क्या heating issue आ रहा है या नहीं। तो यहाँ पर heating issue कुछ मुझे देखने को नहीं मिला। अगर मैं नॉर्मल टास्क कुछ करता हूँ तो यहाँ पर मैंने गेंशिन इम्पैक्ट सब मैं जब खेलता हूँ तो तब यहाँ पर थोड़ा सा वार्म होता है। Heating issue मुझे अभी तक देखने को नहीं मिला है S23 में। वार्म होता है अगर आप कोई हेवी गेम्स कुछ खेलते हो तो। तो अब बात करते हैं battery backup के बारे में। तो यहाँ पर जब वन U I six point one point one update आया था तब मुझे बहुत ही अमेजिंग battery लाइफ देखने को मिलता था। मुझे seven to seven and half hour screen on time आराम से मिल जाता था मेरे यूसेज में। लेकिन अभी के टाइम में ये जो September का जो security patch update आया था उसके बाद थोड़ा सा डिप मुझे देखने को मिला है in terms of battery life. मुझे अभी six and half hour screen on time ही मिलता है मेरे यूसेज के हिसाब से। तो यहाँ पर battery लाइफ में थोड़ा सा डाउनग्रेड हुआ है। अब कैमरे के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर मुझे camera में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिला। अभी भी बहुत ही अच्छा फ़ोटोज़ लेता है, टेलीफोटो लेंस से, वाइड एंगल से, अल्ट्रा वाइड से और फ्रंट camera से भी आप बहुत ही अच्छा फ़ोटोज़ ले सकते हो। यहाँ पर मुझे कोई भी कमी देखने को नहीं मिला है ये September का security patch update करने के बाद। तो मैंने तो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर दिया आपसे, अब आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करो कि क्या आपको अच्छा battery लाइफ मिल रहा है या battery लाइफ में कोई कमी देखने को मिल रहा है, camera में कोई भी इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है या नहीं, heating issue कैसा है, सब आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। दूसरे S23 users के लिए भी वो हेल्पफुल रहने वाला है। तो ये था एक छोटा सा वीडियो, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। धन्यवाद।